करीब सात साल से गुलाब बाग उद्यान से टॉय ट्रेन के इंजन की सीटी की आवाज किसी ने भी नहीं सुनी थी, लेकिन अब Udaipur के विश्व प्रसिद्ध गुलाब बाग उद्यान में एक बार फिर से टॉय ट्रेन दौड़ती हुई नजर आएगी। राज्यपाल Gulab Chand Kataria ने टॉय ट्रेन का शुभारंभ कर दिया है, जिसका नाम महाराणा प्रताप एक्सप्रेस है। इस मौके पर नगर निगम महापौर जीएस टोंक सहित कई गणमान्य लोग भी मौजूद रहे।
बहुत समय से नगर निगम के पीछे लगा हुआ था कि किसी समय इस टॉय ट्रेन ने सुखाड़िया जी ने जिसको शुरू किया वो बीच में बंद हुई, उसके कारण से लोगों में निराशा थी। हम लगातार पीछे पड़े रहे, अड़चने तो कई आई, समय भी बहुत लगा, कोर्ट से भी केसेज लड़े और भी कई प्रकार के झंझट इसमें आए, लेकिन आज का ये दिन बहुत ही शुभ है।
दरअसल ट्रेन के ट्रैक के खराब होने और हादसों की आशंका होने के चलते नगर निगम ने टॉय ट्रेन का संचालन बंद कर दिया था, लेकिन अब टॉय ट्रेन के लिए नया ट्रैक बिछाया गया है, जिससे पर्यटक जंगल, गुफा और तालाब के खूबसूरत नजारों का लुत्फ उठा पाएंगे।
पिछले दस साल से ये ट्रेन बंद पड़ी थी और वो पुरानी ट्रेन थी, जो हमारे बोर्ड का फैसला हुआ हम नई ट्रेन लाएं और पटरियाँ भी चेंज करें और इसको निर्णय लेते हुए इसमें थोड़ी सी ट्रेन को हमने चेंज करके गेट भी इस तरह साइड पे दिया। लगभग ये आठ करोड़ रुपए इस ट्रेन को और पटरियों को बिछाने में लगे हैं।
अब इस टॉय ट्रेन की सबसे बड़ी खासियत के बारे में आपको बता दें कि यह देश की पहली टॉय ट्रेन है जो इलेक्ट्रिसिटी, डीजल या पेट्रोल से नहीं बल्कि एलपीजी से चलेगी। शुद्ध वातावरण में प्रदूषण की समस्या ना हो, इसलिए इसे गैस से चलने वाली टॉय ट्रेन बनाया गया है।
सबसे बड़ी खुश बात यह है कि ये पर्यावरण प्रेम के हिसाब से है, क्योंकि ये है सीएनजी से चलेगी और हिंदुस्तान में ऐसी पहली ट्रेन बनी है जो सीएनजी से चलेगी और इसका पूरा एक इंजन है, उसके साथ चार डिब्बे हैं और अभी हमने तीन डिब्बे इसमें चालू किए हैं। एक डिब्बा इसको रिजर्व रखा है, जब भी जरूरत पड़ेगी पर्यटक बढ़ेंगे तो इसमें हो गया। इस ट्रेन, पहले हमारी ट्रेन का नाम अरावली एक्सप्रेस था, इस ट्रेन का नाम हमने महाराणा प्रताप एक्सप्रेस किया है और स्टेशन का नाम भी हमने महाराणा प्रताप। इसकी कैपेसिटी डेढ़ सौ से दो सौ इसमें पर्यटक बैठ सकते हैं और घूम सकते हैं। इसमें हमने अभी टिकट बच्चों का तीस रुपया और बड़ों का साठ रुपया हिंदुस्तानी है तो, और हिंदुस्तान से बाहर के लोग हैं तो बच्चों के पचास रुपये साठ रुपया है और बड़ों का एक सौ दस रुपया है। और सबसे बड़ी बात है, इसके साथ साथ जब ये बर्ड पार्क से घूमेगी तो लोगों को बैठते हैं तो बर्ड पार्क के अच्छे अच्छे पक्षी देखने को मिलेंगे। फिर हमारे यहाँ पे कमल तलाई रुकेगी और कमल तलाई में भी नाव का आनंद ले सकते हैं, पेडल बोट में घूम के। इसका ये है। तीसरा इसका फायदा, हम इसने पहले एक ही टिकट एक ही स्टेशन चल के कहीं रुकती नहीं थी, इस बार दो जगह रुकेगी और उस ट्रेन का आनंद लेंगे, जो प्रकृति है उसका आनंद लेंगे। एक इसका नेक्स्ट जो चरण में है, इसमें फूलों की टनल बनेगी और कई जगह में फिश एम्पोरियम रखा लगाएंगे, कई जगह स्नैक्स एम्पोरियम लगाएंगे, जिससे लोग इसमें गाड़ी में चलने वाले लोग इनको देख के अभिभूत हो।